तो गाइस यह एक ऐसा ब्रैंड जिसको हम कुछ देर पहले यार सिर्फ कच्रा आई बोलते थे मतलब यह कोई भी फोन निकाल दें तो हम बोलते थे कि कच्रा फोन आ गया है और यह ब्रैंड का नाम है वीव कोई भी फोन आता था एक ही यहां पर टाइटल होता था कच्रा फो विंगपेंट स्कैनर के साथ आया था हमारे होश उड़ गए थे धीरे तेरे यह लेकर आया है वीवो नेक्स वहाँ पर भी होश उड़ गए क्यूंकि नौच बगारा जैसे चीजों से यहां पर हमें छुटका रहा मिल गया पॉप अप सेलफी कैमरा देखने हूं मिल गया यहां पर वीवो ने बहुत जारी R&D की अपनी हाली में और यहां पर हमें काफी अची अची इन्नोवेशन्स निकाल के दियें अब यार वीवो ये जैसा ब्रेंट बनता जा रहा है जहां पर हमें एकस्पक्ट करते हैं कि कभी कोई ब्रेंड हमें कुछ अलग करके देगा तो वो वीवो या फिर ओपो जैसे ब्रैंड का नाम आता है क्योंकि यही दो जो है न कंप्रियां आजकल इन्नोवेशन कर रही है बाकी जो कंप्रियां उसको इंप्लिमेंट कर रही है वीवो ने यहाँ पर पॉपप कैमरा निकाल दिया इन्डेस पर फिंगरमेंट स्कैनर निकाल दिया ओपो ने यहाँ पर अलग तरह का पॉपप निकाला यहाँ पर अपने फाइंडेक्स में उन्होंने स्लाइडर दे दिया मोटराइज डॉला उसके बाद यहाँ पर ओपो अप 10X जूम भी लेकर आ गया है तो मतलब यह दोनों ब्रेंट्स जोना काफी कमाल गया हम कर रहे है तो अब हमें एक बहुत ही अट्रेक्टिव प्राइस पर जैसे की वीवो बोल रहा है बहुत ही जादा अट्रेक्टिव प्राइस पर वो एक ऐसा स्मार्टफोन लाने वाला है जो की Redmi को, Realme को, Samsung को बहुत जादा टकर देगा और इसका जो प्राइस होने वाला है वो 10 से 20 के बीच में होने वाला है यार अभी कोई भी यहां पर चीज रिवील नी हुई है कि यह 15 में होगा यह 18 में होगा यह जो भी होगा पर यह जो स्मार्टफोन लीग हुआ है वह आपको एक चीज बहुत आसकता हूँ कि काफी घसब का स्मार्टफोन आ रहा है और काफी बढ़िया इसकी स्पेसिफिकेशन है चले बात करते हैं वीवो के Z1 या मैं कोऊँगा Z1 Pro जो कि नई Gen Z यानि कि Gen Z जो कि हम है जो कि बहुत जाला है या पर मतलब अब एक्सपेक करते ही एक मोबैल जो है वो फुली लोड़ेड हो तो हमारी जेनरेशन को Gen Z बोला गया है हमारे लिए एक ऐसा वीवो स्मार्टफोन लेके आ रहा है जो कि हमें बहुत जलब पसंद आएगा Z1 Pro के मर में बात करते हैं यार इसकी सबसे बड़ी जो Highlight Point रहने वाली है वो यह है कि इस phone के अंदर हमें देखने को मिले वाला है पंच होल डिस्प्ले अब पंच होल डिस्प्ले हमने अभी हाली में देखा कुछ दिन मेले Samsung के M40 में बड़ी निराशा जी होई देखे कि यहां पर TFT डिस्प्ले लगाई गयी है पर आपको वीवो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा है वीवो आपको यहां पर TFT डिस्प्ले नहीं देने वाला है यहां पर वीवो आपको दिन वाला है IPS LCD डिस्प्ले हमें यहां पर रगा था कि शायद AMOLED हो सकती है पर यहां पर AMOLED नहीं होने वाली है और जो fingerprint scanner है वो back side में मिलेगा अब glass जैसा दिखने का मतलब यह है कि glass नहीं होने वाला आपको gradient finish के साथ यहां पर polycarbonate bag देखने हो मिलेगी हां durable होती है polycarbonate बड़ वही बात है कि यह रिक्ती अची feel नहीं होती पर आपको वीवो का यह phone जो है वो इसकी exclusive look आई थी टेक्निकल गुरीजी चैनल के उपर यह phone काफी जादा सुन्दर लग रहा है अब इसमें जो display लगाई गई है guys वो 6.53 inches की है चैसे कि मैंने आपको बताया यहां पर आपको punch hole देखने को मिलेगा इसकी screen to body ratio काफी अचीब बन जाती है आपको बहुत immersive experience देखने को मिलेगा media consume करने वक्त और साथ ही आपको पता हूँ यह full HD plus के resolution के साथ है IPS LCD तो आपको display quality काफी बढ़िया मिलेगी हाँ इसके अंदर gorilla glass लगा होगा पर अभी तक यह कुछ confirm नहीं हुए gorilla glass production कौन सा होने वाल है चलो यह एक बहुत important चीज़ के बार में बात करते हैं वो है इसकी processing power यहाँ पर processor कौन सा लगा हूँ है यहाँ बरा कुछ 700 series का processor लगा है और यहाँ पर Snapdragon 710 तो बिल्कुल भी रही है guys यह Vivo का Z5X को थोड़ा सा rebrand करके repackage करके इस phone को ला रहे है अब इस phone के अंदर हमें Snapdragon 712 देखने को मिलने वाल है जो कि 710 का successor है अब यहाँ पर 712 है यह भी cryo 360 cores के उपर बना हुआ है और यह octagon processor है और आपको यह बहुत बहतरी performance देने वाल है यह 10 mm के उपर बना हुआ है और आपकी battery यहाँ पर efficiency बहुत ज़ादा है हमने Snapdragon 710 में भी देखा है कि battery बहुत अच्छे से यहाँ पर utilize होती है 712 में भी होने वाल है और आपको मैं एक चीज़ यह बता दू कि 712 जब वो improved version है 710 का तो obviously gaming बहुत ही अच्छी देखने को मिलने वाली है और यार जिनको अगर frequency speed के बारे मैं जानना है तो बहुत बता दू इस processor की frequency जो speed है वो 2.3 GHz किये गाइस अब इस phone के बारे मैं एक और चीज़ आपको बता दू जो बहुत जादा एक segment देखी वो यह एक ही यह दो variant के साथ आ रहा है 4GB, 64GB और साथ ही में 6GB, 128GB यह नॉर्मल बात है, जो excitement वाली बात है वह यह कि यह fully loaded phone है जिसके करण यह dedicated SD card slot के साथ आएगा अब यहाँ पर आपको आज कल के टाइम में भी बहुत सारे phones दिख रहे हैं जापे हमें micro SD card, hybrid SIM solution में दिखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको dedicated SD card में लेगा तो यहाँ जैसे मर्जी आप 2 SIM लगाओ, memory card लगाओ, यह अच्छी बात है नो यहाँ इतनी सारी चीज़े अगर Vivo ने दे दिये तो हमको battery भी अच्छी चाहिए अगर battery अच्छी चाहिए तो यहाँ कम 4000 mAh तो होनी चाहिए तो मेरे हिसाब से यहाँ पर काफी अच्छा काम होगा battery backup को लेकर हाँ एक और चीज़ बतातू कि charging आप यह थारा watts के उपर होने वाली है और यह आपको box के अंदर मिलेगा थारा watts का charger गैस एक चोटी से disappointment है यहाँ पर जिसके बार मैं बताना चाहँगा वो यह कि यार पता चला है कि यहाँ पे micro USB port का use के गया है यहाँ भी हमें type C देखने को शायद नहीं मिलेगी अगर ऐसा है तो यार मैं थोड़ा सा sad होगा चलिए यहाँ पर चैमरास की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर चैमरास आपको back side में triple camera देखने को मिलेंगे जो कि आपको depth provide करके देगा तो यहाँ पर आपको कोई telephoto गारा देखने को नहीं मिल रहा है पर आपको boke more देखने को मिल जाएगा और जहां तक मेरे को यहाँ पर vivo का बता है वो AI तो भरपूर डालेगी तो देखते हैं photography कैसी होती है और रही बात सामने वाले camera की जो आपको punch hole में देखने को मिलेगा वो आपको 32 megapixel की selfie देने वाला है तो यहाँ पर मेरे को लगता है कि vivo काफी कमाल करने वाला है अपने selfie camera के अंदर यह सीदी से बागए अगर कोई तुम यह TikTok बहुत जाला बनाते हो या फिर तुम vertical video किसी भी app में बनाते हो या आप YouTube पे selfie camera यूज़ करना चाहते हो तो कुछ भी है यार अगर आप videos बना रहे हो ना selfie camera से तो आपके लिए I think vivo काफी अच्छा हो सकता है अब चलते हैं यहां में software की तरफ तो आपको fun touch हो इस तो दिखने को मिलने वाला है और यह Android 9 के ऊपर based होगा तो यह एक अच्छी बात है कि latest software होने वाला है तो मैं यहां पर यहीं उमीद करूँगा कि यार fun touch में थोने से bugs काम आए क्योंकि अब यह भी fun touch और यह जो color वैसा न मेरे को कहीं न कहीं improvements दिखती है कि यार हो सकती है अब यहां में multi turbo यूस किया गया है जिसके आपको gaming turbo मिल जाएगा और भी काफी दर के turbo turbo मिल जाएगे पूरे के पूरे UI के अंदर और चुकि आपका experience जो है वो और भी जादा enhance करेंगे और यार यह ना actually इस PUBG के लिए specialized functions के साथ आ रहा है अगर आप PUBG के लिए तो आपको 4D vibrations देखने को मिलेंगी साथ ही साथ यहां पर आपको 3D audio output देखने को मिलेगा तो अगर आप PUBG वारा खेरते हो जैसे कि Gen Z बोल रहे है वो Gen Z को PUBG के लिए बहुत पसंद है तो उनके लिए यह phone काफी बढ़िया हो सकता है तो यह यह सारे के सारा package जो अभी तक पता चला है Vivo Z1 Pro या आपको Z1 Pro जो की प्रनाउस किया जा रहा है यह आ सकता है बहुत ही जल्दी इसको exclusively यहां पर मतलब शो किया गया है YouTube के उपर तो यह यह phone देखने में तो बहुत जाला promising लग रहा है देखने किस price पर आता है और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा हम अपने opinions कि यह उस price पर आपको यह phone लेना है कि नहीं लेना है बाग यह आप मेरे को बताओ comment section में आप इसकी wait कर रहे हो वीवो के phones आपको पसंद है या फिर नहीं और वीडियो को like ज़रूर किशेगा मैं आपको मिलता हो अगले एपिसोड में तब तक अपना प्रिशानवाल करकी खयाल keep smiling and always check you guys love you